यही है तमन्ना, बने बाबा तुम सा, चले साथ घर को घड़ी ऐसी आए। यही है तमन्ना, बने बाबा तुम सा।
यही है तमन्ना, बने बाबा तुम सा, चले साथ घर को घड़ी ऐसी आए। हमें तो वतन की बहुत याद आए, हमें तो वतन की बहुत याद आए। किस काम की है पुरानी ये दुनिया, बड़ी प्यारी है वो निराकारी दुनिया।
विदेही बनेंगे प्रभु संग चलेंगे, परम शांति आनंद अनुभव करेंगे।
देखो इशारों से कोई बुलाए,
देखो इशारों से कोई बुलाए,
हमें तो वतन की बहुत याद आए।
हमें तो वतन की बहुत याद आए। मुद्दत है गुजरी बिछड़े वतन को, मिला क्या यहाँ पर लगा करके मन को।
ये तुमने बताया हुआ खेल पूरा, जगत का ये नाटक रहा न अधूरा।
यहाँ की नशे कोई अब जी को भाए,
यहाँ की नशे कोई अब जी को भाए।
हमें तो वतन की बहुत याद आए।
हमें तो वतन की बहुत याद आए। यादों में बाबा तेरे मन मगन हो, भूला हो संसार, भूला ये तन हो।
तभी पुष्प वर्षा हो गूंजे बधाई, उड़ो प्राण मेरे चलो ले विदाई।
फरिश्तों की महफिल है आंखें बिछाए,
फरिश्तों की महफिल है आँखें बिछाए।
हमें तो वतन की बहुत याद आए।
हमें तो वतन की बहुत याद आए। यही है तमन्ना बने बाबा तुम सा।
यही है तमन्ना बने बाबा तुम सा। चले साथ घर को घड़ी ऐसी आए। हमें तो वतन की बहुत याद आए। हमें तो वतन की बहुत याद आए।
जो पिया के साथ है उसके लिए बरसात है। जो पिया के साथ है उसके लिए बरसात है। जो पिया के साथ है। जिसके दुनिया में मिलन है, सुख में जिसका दिल मगन है, जिससे मिल गए दिल सही में रात जिसकी रात है। जिसके दुनिया में मिलन है, सुख में जिसका दिल मगन है, जिससे मिल गए दिल सही में रात जिसकी रात है, उसके लिए बरसात है। जो पिया के साथ है उसके लिए बरसात है। जो पिया के साथ है। दर्द से जो दूर है, जो नशे में चूर है, दर्द से जो दूर है, जो नशे में चूर है, जिसकी आँखों में किसी की आँख है, जिसकी आँखों में किसी के आस है, जिसके हाथों में किसी का हाथ है, जिसके हाथों में किसी का हाथ है, उसके लिए बरसात है, जो पिया के साथ है, उसके लिए बरसात है, जो पिया के साथ है। जल रहा है दिल का तन मन, जिसके नैनों में है सावन। जल रहा है दिल का तन मन, जिसके नैनों में है सावन, उसके लिए के बरखा की रुत, उसके लिए के बरखा की रुत, सपन की एक बात है, जो पिया के साथ है, उसके लिए बरसात है, जो पिया के साथ है।
ओम शांति। मुरली का सार है मीठे बच्चे, तुम माता पिता के सम्मुख आए हो अपार सुख पाने। बाप तुम्हें घनेरे दुखों से निकाल घनेरे सुखों में ले जाते हैं। बच्चे, बाप तो दुखों से निकालता है, पर निकालने का अपने आप को तुम्हारा मन हो तो, तुम्हारा मन हो तो बाप निकालेगा। बच्चे, बाप तो तैयार है, पर क्या तुम्हें निकलना है? तुम स्वयं विचार करो, तुम निकलना चाहते हो क्या दुखों से, या तुम्हें दुखों में आनंद आ रहा है? संसार तो कांटों का जंगल है, दुख ही दुख है। मना दुख देने वाली बातें तुम त्यागने के लिए तैयार नहीं हो। बाप कहाँ से निकाले, क्यों निकाले? अगर तुम्हें ही नहीं निकलना है तो बहुत से बच्चे भगवान के नाम से चिल्लाते रहते, हे भगवान रहम करो। पर क्या तुम अपने आप पर रहम करने के लिए तैयार हो? क्या तुम्हें रहम करना है अपने ऊपर? समझ की बात है। दुनिया अपने ऊपर रहम करने के लिए तैयार नहीं है, तो फिर मैं जबरदस्ती रहम क्यों करूं? इसलिए तो मैंने कहा कि अभी दुखों के पहाड़ गिर जाए, क्योंकि उन्हें उसी में आनंद आ रहा है, तो वही मिले सबको। दुख पहाड़ के जितना। मैं तो चाह रहा था विश्व भर का सुख मिले, पर तुम्हारी चाहना नहीं। तुम्हें लगता है दुख ही अच्छा है, तो पहाड़ जितना मिले, पहाड़ के नीचे दब जाओ दुखों के तले, और मौज करो वहां पर। समझ है, बाप तो निकालने आया है, पर क्या तुम्हें मन है निकलने का? विचार करो स्वयं से। मन होगा तो निकलो, नहीं होगा तो छोड़ दो, दुखों का आनंद लो, मजा करो। समझ है बच्चे, सारा संसार इस प्रकार से हो गया है कि ये दुख नॉर्मल लगने लगे, समझ में नहीं आ रहा है। जैसे कोई पागल खाने का पागल होता है, उसको किसी ने पत्थर मारा, खून निकला, तो वो चीज भी उसे नॉर्मल लगती है। उसे लगता है हाँ ठीक है, नॉर्मल है। ऐसी दुनिया की हालत हो गई है। सारे जो दुख है वो नॉर्मल लगने लगे सभी को, लगता है यही जीवन है। समझ है सारे बच्चे, होश में आ। और अगर तुझे नॉर्मल लगता है ये सब, तो फिर मेरे नाम से ना चिल्ला कि रहम करो, दुख से निकालो। नॉर्मल है ना ये सब, तो नॉर्मल जीवन जियो, इसके साथ आनंद लो, मजा करो, खुश रहो। और क्या कहेगा बाप? समझ की बात है सारी। बच्चे, परमात्मा तो हर प्रकार से मदद करने के लिए तैयार है, पर क्या वो मदद तुम चाहते हो? तुम्हें अच्छा लगता है उस मदद को स्वीकार करना और उस मदद को लेकर अपने आप को ऊंचा उठाना? तुम स्वयं विचार करो। सब समझ की बात है। इस संसार में मुश्किल कोई परमात्मा को समझ पाते हैं, पहचान पाते हैं। अभी उसे पहचान ही नहीं पाते, समझ ही नहीं पाते, दुख से निकलने का रास्ता बताए भी हो, कौन करेगा, कौन अपनाएगा? क्योंकि विश्वास नहीं है, ट्रस्ट नहीं है, निश्चय नहीं है, पहचान नहीं है कि परमात्मा है। उपाय कारीगर नहीं होगा। समझ की बात है सारी। बच्चे देख, इस संसार में तुझे क्या लगता है कहां पर परमात्मा होगा? हर कोई अपने अंदर चेक करे, सबको क्या लगता है परमात्मा कहां पर होगा? उत्तर तो देंगे बहुत सारे बच्चे, यहाँ यहाँ यहाँ, वहां वहां वहां। पर मेरा एक ही सवाल है, तुम जिसके प्रति कहते हो कि परमात्मा है, उसके आज्ञाकारी हो, उसकी हर आज्ञा पर चलते हो, उस पर कभी नाराज नहीं हुए, उस पर सदा राजी रहे, उसने जैसा भी जो भी व्यवहार किया तुम सदा राजी रहे, ऐसी बात है, है तो फिर परमात्मा है। पर तुम उसके किसी बात से राजी हो, किसी बात से राजी नहीं हो, इसका अर्थ शायद परमात्मा नहीं है। बस तुम्हारा संकल्प, तुम्हारी इच्छा, तुम्हारी कामनाएं, तुम्हारी भोगना पूरी करने की वो कोई मशीन है, कोई साधन है वो, जहां से तुम इच्छा रखो ये हो जाए, हो जाता है, वो हो जाए, हो जाता है, ये भोगना, वो कामना, वो इच्छा, वो संकल्प, शायद कोई मशीन है। बच्चे देख, तूने परमात्मा को क्या समझा है? सवाल तो यही है, परमात्मा कहाँ पर है? तू कहता है यहां पर है। समझ की बात है, फलानी जगह पर है, फलाने मंदिर में, फलानी संस्था में, फलाने तीर्थ स्थान में। तू परमात्मा से चाहता क्या है? तुझे पता है परमात्मा का ऑक्यूपेशन? जानता है उसका प्रोफेशन, वो क्यों आया है इस संसार में? सभी को पता होना चाहिए वो क्यों आया है। और तो और दूसरे बच्चे जो परमात्मा से सुख की अपेक्षा करते हैं, वो सबसे नीच बच्चे हैं इस संसार के, जिनकी चाहना है सुख मिले, आनंद मिले, खुशियां मिले। ये सब नीच है, जानवरों से भी नीचे है ये। परमात्मा से बस क्या मांगा जाता है? मुक्ति, जीवन मुक्ति का ज्ञान, कल्याण का ज्ञान, स्व कल्याण, विश्व कल्याण का ज्ञान परमात्मा से लिया जाता है। पर जो नीच है वो सुख की आशा करेंगे, खुशियों की आशा करेंगे, मौज की आशा करेंगे कि परमात्मा मना इस प्रकार से। समझ है, जिन्हें सुख की आशा है, डीमन के पास जा। डीमंस को मैं ऑर्डर देता हूं, जब भी कोई इस संसार में सुख की आशा करे, हाजिर हो जाओ, उसका सुख पूरा करो, वो आत्मा तुम्हारी, तुम उसके। सुख चाहिए उसे, समझ है। डीमंस को ऑर्डर करता हूं, कोई दुख के नाम से मुझे लेकर चिल्ला रहा है, और दुख बढ़ाओ, और दुख बढ़ाओ, मुझे लेकर चिल्ला रहे हो जिसमें मेरा कोई संबंध नहीं। अभी मजा करना, दोनों बातें डीमंस को ऑर्डर कर दिया मैंने। बच्चे ऑर्डर तो कर दिए, अभी मजा करो। सुख भी, सुख की भी की है और दुख की भी की है, अभी आनंद लो। समझ की बात है सारे। बच्चे देख, तुझे बड़ा आनंद आ रहा है इस संसार में, तुझे खबर ही नहीं है यहाँ क्या हो रहा है, तुझे पता ही नहीं है परमात्मा संगम पर क्यों आया है। तू तो बस व्यस्त है, मस्त है। और क्या, घर बार छोड़ गया समर्पित बच्चों का, माता पिता का झंझट खत्म, पति पत्नी का बच्चों का झंझट खत्म, वहां जाके मुक्त है, कोई किसी को पूछने वाला नहीं। जब मन हो करो सेवा, जब मन हो करो तपस्या, नहीं तो मत करो, कौन पूछेगा। समझ है, यही आदत हो गई। यहां आके और मौज, बल्कि आए बच्चे तपस्या, कहां भी किसी भी संस्था में समर्पित हुए हो, तपस्या और सेवार्थ हुए हो, पर वो तो तुम भूल गए। तुम अपने ही मौज, तुम अपने ही मौज में चल रहे हो, तुम्हें अपनी ही मौज का आनंद आ रहा है। ये करे वो करे, ऐसे करे वैसे करे, ऐसे चले वैसे चले। समझ की बात है सारी। बच्चे चिंतन कर, दुखों से निकलना है या नहीं निकलना है। सुखों की फिलहाल मैं बात नहीं करूंगा, भले लिखा है घनेरे सुख में लेके जाते हैं, पर दुख से ही जो निकला नहीं उसके सामने सुख की बात क्या करें।
मूर्खता होगी वो। समझ है बच्चे, पहले दुख से तो निकल, फिर सुख की बात करते। क्या है सुख, किसे सुख कहा जाता है? देख, दुख से निकलने का मन है या नहीं है बच्चे, तू स्वयं विचार कर। और दुख कहां से मिला? देह और देह के संबंध से, जो तुझे त्यागना नहीं। अमीरी से, हर प्रकार की अमीरी, बस धन की अमीरी नहीं, हर प्रकार की अमीरी, फकीरी लेनी नहीं है। और तेरे ज्ञान से दुख मिला है, जो तुझे भूलना नहीं। जो बाप कहता है अब तक जो पढ़ा लिखा है सब भूल जाओ, पर तू राजी नहीं भूलने के लिए। समझ की बात है, होश में आ जा बच्चे। बाप तो आया है, पर तू तैयार नहीं है दुख से निकलने के लिए। यही तेरी माया है, तुझे दुख में आनंद आ रहा है। जब तक सब ठीक है तू कुछ भी कर, चल जाता है। और जब सब ठीक नहीं रहता, बिगड़ जाता है, विपरीत हो जाता है क्षण में, तू ठिकाने पे आता है। वाह, जब सब ठीक है तेरे नखरे चलते हैं, और एक दिशा में किसी अति बिगड़ गया तू तेरे नखरे छोड़ देता है और सीधा हो जाता है। इसी को माया कहते हैं। समझ है? जैसे किसी देश में लोग आपस में लड़ते झगड़ते रहते हैं, मनमुटाव करते रहते हैं, और वही वॉर लगे तो वही झगड़ने वाले लोग एक हो जाते हैं। क्या माया है। पहले से अगर एक होते तो फिर वो और कोई करने की चेष्टा करता। समझ है? परिस्थिति आने के बाद जो अपना मन बदलता है वो खतरनाक होता है। हाँ बच्चों, ध्यान में रखना, वो बेहद खतरनाक है, उस पर कभी ट्रस्ट नहीं करना। वो कहाँ धोखा देगा, कहाँ फंसाएगा, कब लटकाएगा, गारंटी नहीं है। जैसे विपरीत परिस्थिति हुई वो ठीक हो गया, उसने अपनी स्थिति ठीक कर दी, कामकाज में लग गया, सेवा में लग गया, पुरुषार्थ में लग गया, नौकरी धंधे में लग गया। ये बहुत खतरनाक इंसान होता है, इस पर कभी ट्रस्ट नहीं करना, कभी नहीं बच्चे। बहुत धोखा देगा।
जब उसे कोई समझाता है, अरे छोड़ो छोड़ो छोड़ो, छोड़ता नहीं, पर जैसे विपरीत बड़ी परिस्थिति निर्माण हो जाती है वो ठीक हो जाता। समझ की बात। ऐसे आत्मा, ऐसे आत्मा का कल्याण होना बेहद मुश्किल है जो अपने ही होश में नहीं है। समझ की बात है। दुख जानते हो क्या? दुख एक ही है कि आत्मिक स्थिति में नहीं हूं। इस संसार का सबसे बड़ा दुख है जो तुम्हें समझ में ही नहीं आ रहा है। क्या निंदा, क्या मान अपमान, क्या मारपीट, क्या लड़ाई झगड़े, वो दुख कुछ भी नहीं है। सबसे बड़ा दुख है आत्मिक स्थिति में नहीं आ पा रहे हो, मूल स्वरूप में नहीं आ पा रहे हो, मूल स्वरूप नहीं है और तुम्हें सुख चाहिए, मूल स्वरूप नहीं है और तुम्हें शांति चाहिए। ये कैसी माया है बच्चे? ऐसे कैसे हो सकता है कि तुम्हें सुख शांति चाहिए? ये किस प्रकार की माया है तुम्हारी? तुम स्वयं विचार करो। बिना आत्मिक स्थिति के तुम कैसे चैन से रह सकते हो? कैसे चैन से खा सकते हो, पी सकते हो, सो सकते हो, बैठ सकते हो, कैसे हंस सकते हो? समझ की बात है। खुशी में रहना, मुस्कुराना अलग बात है, पर मौज कैसे मना सकते हो बिना आत्मिक स्थिति के? समझ की बात है सारे। बच्चे होश में आ, नादानी नहीं कर। बाप तो आया है, पर तुम्हें निकलने का मन है क्या इन दुखों से? तू स्वयं विचार कर, मन है क्या? मन हो तो निकल, ना हो तो ना निकल, तेरी अपनी मर्जी, जो अच्छा लगे। इस संसार में विराट दुख है, पूरा विराट दुख है। जब तक बुद्धि से संसार को तू त्यागता नहीं, सुख की उपलब्धि नहीं होगी, होगी ही नहीं बच्चे सुख की उपलब्धि। कुछ भी कर, पहले संसार को त्यागना पड़ेगा, कुछ भी करके, क्योंकि तेरा दुख वही से आ रहा है जो तूने बुद्धि में पकड़ के रखा है। तेरा नाम पकड़ा है तो तेरे नाम को लेकर कोई बदनामी करता है तो दुख आता है। तेरे नाम का मान सम्मान पकड़ा है तो उसको लेकर कोई अपमान करता है तो दुख आता है। विचार कर स्वयं से, दुख कहां से आ रहा है, समझ। तूने संसार का कोई ज्ञान पकड़ा है तो ज्ञान के किसी क्षेत्र को लेकर तुझे कोई अज्ञानी ठहराता है तो दुख आता है।
तूने जो संसार का पकड़ा है उसको लेकर ही जब तुझे विपरीत सिद्ध किया जाता है, ठहराया जाता है, नाम दिया जाता है, तब तू दुखी होता है। इसलिए तो मैं कहता हूं, संसार की बातें छोड़ बुद्धि से, क्योंकि दुख वहां से जन्मता है, तुझे पता नहीं है। समझ के बात, कोई आत्मा हो और महाकाल डांट लगाए, दुखी होगी? नहीं हो सकती। पर कोई नाम रूप है तो जरूर दुखी होगा। कमी कमजोरियां क्यों बताई हमारे, हमारे प्रति ऐसा क्यों कहा? ये नीच है। डीमंस को मैं कहता हूं, ऐसे जो बच्चे हैं उनमें इतनी कमी कमजोरियां डालो कि अनंत कल्पों तक परमात्मा मिलके भी निकल ना पाए। ये मैं कहता हूं, ये मेरी आज्ञा है सारे डीमंस को, इतनी कमी कमजोरियां अनंत कल्प निकलनी नहीं चाहिए, अति पुरुषार्थ करके भी। ऑर्डर इज ऑर्डर. जिन्हें दुख लगता है उनके अंदर विराट डालो, शायद कभी मैं भी ना दिख पाऊं, ना मिल पाऊं, इतनी डालो। अच्छाई के लिए निकाली जा रही है और उसका दुख लग रहा है, और आ जाए, अनंत आ जाए, असीमित आ जाए। कमी कमजोरियां समझ है। बड़े बड़े वो ब्रह्म राक्षस होते हैं, चुड़ैल होते हैं, इनमें उनकी गिनती करो, बिठा दो, अनंत कमजोरियां डाल के सदा पाप होते रहे। पाप जहां से हो रहे वो निकलने का परमात्मा ज्ञान दे रहा है, पर ज्ञान लेना नहीं है, समझना नहीं, तो अभी वहीं से विराट पाप होते जाए। ये परमात्मा की आज्ञा है। शुरू करो, समझ के बात है। समझ में नहीं आ रहा है बाप क्यों आया है, किस लिए आया है, क्या समझाने के लिए आया है, क्या बताने के लिए आया है, पता नहीं चल रहा है। समझ की बात है सारी।
मान अपमान निंदा स्तुति इससे परे जाओ, बाप समझा रहा है, पर बच्चे राजी नहीं है। तो अभी यही बढ़ जाए जिसके लिए तुम राजी हो। कोई अहंकारी है तो विराट अहंकार बढ़ाओ, कोई मोही लोभी है, क्रोधी है, कामी है तो विराट बढ़े। समझ, विराट बढ़े। सभी ये पांच विकारों के हेड्स, उनको मैं ऑर्डर करता हूं कि दुनिया को इससे नहीं निकलना है। काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, तुम विराट बढ़ाओ, विराट बढ़ाओ। ये सब तुम्हारी जितनी बिरादरी है उस सारी बिरादरी को एक के पीछे लगाओ। मैं देखना चाहता हूं इस दुनिया की हालत। जो दुनिया परमात्मा का सुनने के लिए राजी नहीं है, उसको मैं अभी सर्वनाश के रूप में साक्षी होकर देखना चाहता हूं। क्या होता है उसका। नई आत्माएं रचेंगे, नया ड्रामा रचेंगे, डजंट मैटर। परमात्मा की एक सांस में सारी आत्माएं तैयार होती। एक सांस ले और एक सांस छोड़े, सारी आत्माएं नहीं तैयार हो जाएंगी, कोई फर्क ही नहीं पड़ता। तुम किस खेत की मूली हो? तुम्हें रचा परमात्मा ने, तो तुम नाचने लगे। वाह, ध्यान में रखना बच्चे, रचेता इज रचेता, he can do anything, कुछ भी कर सकता है। तुम्हारा अपना एक अस्तित्व क्या बनाया, तुम अस्तित्व की बात करने लगे। समझ है बच्चे, अस्तित्व समाप्ति में समय नहीं लगता। ध्यान में रखना बच्चे, अभी मजा करना। सबको ऑर्डर दे दिया, उस दिन दुखों के पहाड़ों को ऑर्डर दिया, आज इनको ऑर्डर दिया। शायद मनुष्य बिरादरी इन्हीं के लायक है, परमात्मा के लायक इस संसार में कोई नहीं है, इस सृष्टि में कोई नहीं, ये सिद्ध हो जाता है। क्योंकि हर किसी को बस इस संसार का ही आनंद आ रहा है, यहाँ की बातों में मौज आ रही है। संभालना अपने को, अभी ये सब टूट पड़ेंगे। मजा करना, देखना क्या उछलता है, कैसे उछलता है, मजा करना। दम है तो कंट्रोल करना। अभी मैं भी देखना चाहता हूं सारी सृष्टि को अभी इन सारी शक्तियों ने पागल नहीं बनाया तो कहना मुझे। वैसे भी तो ब्रह्मातन से उच्चारे गए महावाक्य सत्य होने चाहिए। अंत समय में सारी दुनिया मेंटल हॉस्पिटल बन जाएगी। समझ के बाद बड़ा आनंद जो आ रहा है, अभी और आनंद लेना, देखना क्या क्या होता है।
समझ है। मुक्ति का ज्ञान दिया मैंने, जीवन मुक्ति का ज्ञान दिया मैंने, पर कोई लेने के लिए राजी नहीं, कोई समझने के लिए राजी नहीं। तो ठीक है, जिसमें तुम राजी हो, ये संसार, यहाँ के दुख, यहाँ के विकार, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, उसी को बढ़ा देते हैं। तुम उसमें राजी हो ना, उसी को अंतिम छोर तक बढ़ा देते हैं, हंड्रेड परसेंट। आनंद लो उसका, मजा करो, तुम्हें भी आनंद आएगा, खुशियां मनाओ उनके साथ, अच्छे लगते हैं ना वो, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार, उनके बाल बच्चे, आनंद लो। अभी संभाल करो अपनी, क्योंकि ये अभी अपना हंड्रेड परसेंट रूप दिखाएंगे। फिर मैं भी देखूं तुम क्या करते हो, मुझे भी देखना है। समझ है, संभल कर रहे हैं ना बच्चों, दुखों में आनंद आ रहा है ना, तो और बढ़ाते दुख। इनको कहकर, इन्होंने ही दुख लाए हैं ना, तो इनको कहते हैं और बढ़ाओ, और बढ़ाओ, इतने बढ़ाओ कि इंसान को अति मौज मिले, अति मौज। छोटे छोटे दुख में, काम, क्रोध, लोभ, मोह, अहंकार में मजा नहीं आ रहा, जरा तेज बढ़ाओ, तेज, सारा संसार भ्रष्ट कर दो, क्योंकि मैं श्रेष्ठ बनाने आया हूं, समझ में नहीं आ रहा है, तो अति भ्रष्ट कर दो, बस समाप्त हो गई। श्रेष्ठता अगर समझ में नहीं आ रही और भ्रष्टता में आनंद आ रहा है, तो भ्रष्टता के लिए देरी क्यों, अति भ्रष्ट कर दो फटाफट, समय ना लगे। समझ है, होश में आ जाओ। अभी ऑर्डर तो चली गई है, अभी तुम्हारा ड्रामा और उनका ड्रामा जो ये सब करेंगे। समझ की बात है। बाप आया है पर बच्चे सोए हैं, बच्चों को समझ में ही नहीं आ रहा है। इस पूरे संसार में मुझे एक दिखाओ जिसे परमात्मा समझ में आया है, कोई भी एक दिखाओ इस सारे संसार में, और सामने लाया ना, फिर मैं लक्षण चेक करता हूं, परमात्मा समझने के है क्या लक्षण होंगे तो मैं मानूंगा कि हाँ इन्हें परमात्मा आया है, ये समझ में आया है, तो भी इस संसार का भला हो सकता है। एक निकला तो भी, पर मेरे हिसाब से इस संसार में एक भी नहीं है जिन्हें परमात्मा समझ में आया है कि परमात्मा आया है।
समझ है। अभी जिस गोले पर किसी को समझ में नहीं आ रहा है कि परमात्मा आया है, उसका और क्या होगा? समझ की बात है। परमात्मा आया है, ये समझ में आया है, तो तुमने उसकी कौन सी आज्ञा को पालन किया है? कौन सी आज्ञा? मैं भी जानना चाहता हूं कि कौन सी आज्ञा को तुमने पालन किया है। आठ घंटा योग रोज का, सदा की आत्मिक स्थिति है। विचार करो, संपूर्ण रूप से समर्पण स्वाहा है। विचार करो, ऐसी कौन सी आज्ञा, एक आज्ञा दिखाओ तो भी मैं मानूंगा कि तुम्हें समझ में आया है कि परमात्मा आया है। बस एक आज्ञा, मैं ज्यादा नहीं पूछ रहा हूं, कोई भी एक आज्ञा। समझ की बात है बच्चे, विचार कर, किसी के पास एक भी आज्ञा नहीं है जिससे सिद्ध हो जाए कि परमात्मा आया है। ये उन्हें पता है, ये उन्हें समझ में आया है। अभी हालत ही यही है और सब आशा लगा के बैठे सतयुग आएगा, सोने के महल मिलेंगे, पुष्पक विमान मिलेंगे, छप्पन भोग मिलेंगे, ऊंचे वस्त्र अलंकार मिलेंगे। समझ, कभी किसी ने कहा है सतयुग में कितनी शांति होगी ना, कितनी खुशियां होगी, कितना आत्मिक सुख होगा, कितनी आत्मिक पवित्रता होगी, कितना आत्मिक आनंद होगा। कोई नहीं कहता, बस बाहरी बातें करते हैं। इसका अर्थ है इन्हें ज्ञान समझ में ही नहीं आया। पुष्पक विमान की बात करने वाला, सोने के महलों की बात करने वाला, उससे ज्ञान क्या समझ में आएगा? वो तो बस उसी में उलझा हुआ है कि हमें ये मिलेगा, बचपने में है सब, पर आत्मा से संबंधित क्या मिलेगा इसकी बात ही नहीं कर रहे हैं। समझ है बच्चे, सतयुग तो आत्मा का है, आत्मिक है। तुम बाहरी ही देख रहे हो, सब नीच की औलादे हैं, क्योंकि सब बाहर ही देखना है। बाहरी रूप से कितनी सुख सुविधाएं होगी, कितनी मौज होगी। अभी भी संगम पर आत्मिक कोई नहीं देख रहा है, सब बाहर ही देख रहे हैं। संगम का बीज ही ऐसा है, तो सतयुग की सोच क्या होगी?
वहां का वृक्ष क्या होगा? वैसा ही होगा। या कौन आत्मिक देख रहा है कि संगम पर कितना आत्मिक ज्ञान मिल रहा है, कितनी आत्मिक शांति मिल रही है, सुख मिल रहा है, स्नेह मिल रहा है, खुशियां, आनंद, मौज, कोई नहीं, बस बाहरी दैहिक देह से संबंधित समझ की बात है। सारे संगम युगी ब्राह्मण बाहरी सुखों में ही अटके हैं, बाहरी शांति में ही, बाहरी स्नेह में ही अटके हैं, बाहरी खुशियों में ही अटके हैं। क्या ज्ञान उठाया आपने इतने वर्षों में? क्या ज्ञान लिया? परमात्मा बाहरी देने आया है क्या? परमात्मा तो आत्मिक देने आया है, पर तुम्हें समझ में कब आया? तुम्हें बाहरी ही चाहिए। समझ की बात है। बाहरी रूप से जो अपमान सहेगा, ग्लानि सहेगा, गाली खाएगा, निंदा सहेगा, उन्हें ही अंदरूनी रूप से उससे विपरीत सब मिल जाएगा, सुख शांति आ जाए। समझ की बात है। पर जिन्हें बाहरी रूप से सुख शांति चाहिए उनको वापस अंदरूनी रूप से विपरीत मिलेगा, अशांति और दुख। चॉइस तुम्हारी, तुम्हें अशांति और दुख कहाँ चाहिए, सुख और शांति कहाँ चाहिए, चॉइस तुम्हारी है, मर्जी तुम्हारी है। दोनों में नहीं मिलेगा, दोनों में इम्पॉसिबल है, दोनों तरफ नहीं होगा। दोनों तरफ सतयुग में होता है, यहां नहीं। यहां किसी एक तरफ दुख और अशांति जरूर रहेगी, वो कौन सी तरफ होनी चाहिए तुम डिसाइड करो। दोनों तरफ सुख शांति भूल जाना, रास्ता बदलना, किसी और गुरु के पास जाना। दुनिया में बहुत गुरु है, बहुत सारे गुरु है जिनके पास दोनों तरफ मिलता है, वहां जाओ। तो मेरे पास दोनों तरफ नहीं, किसी एक तरफ मिलेगा, और वो है सिर्फ अंदरूनी, बाहरी तो मैं देता नहीं किसी भी प्रकार से। समझ है बच्चे, तुम दोनों तरफ चाहना रख रहे हो, सुख और शांति मिले, पॉसिबल नहीं है। परमात्मा सिर्फ अंदरूनी सुख शांति देने आया है, पता नहीं है क्या तुम्हें? और अगर अंदरूनी सुख शांति चाहिए तो बाहरी रूप से महाकाल के सामने आते ही दुख अशांति महसूस जरूर होगी। समझ की बात है सारी, होश में आ जाओ बच्चे।
विचार करो, तुम क्या चाहते हो? सारी समझ है। बच्चे ज्ञान को समझ ही नहीं पाते, बस ऐसे ही चल रहे हैं अपने हिसाब से। उन्हें खबर ही नहीं कर क्या रहे, चल क्या रहा है, आए कहाँ है, करना क्या है, जाना कहाँ है, पता ही नहीं, बस ऐसे ही चल रहा है। समझ की बात है, होश में आ जाओ पूरा पूरा। बच्चे देख, दुखों की दुनिया से आत्मा को तो हटा, शरीर तो दुखी रहेगा अंत तक। तू कितना भी अच्छे से खिला पिला सुला दवाई दे, दुख तो रहेंगे कायम, वो दुख कभी समाप्त नहीं होंगे। शरीर छोड़ने के बाद ही समाप्त होंगे। समझ की बात है सारे। बच्चे देख, विचार कर, तू कहाँ है, क्या कर रहा है, क्या करना है, कहाँ जाना है, तुझ पर है सब निर्भर। तुझे जो अच्छा लगे कर, बाप और क्या कहे, तेरी अपनी मर्जी, तेरी अपनी चॉइस। समझ की बात है सारे। बाप तो आया है ज्ञान देने, अच्छा लगे तो ले, ना लगे तो बाकी तैयार है, ऑर्डर तो दे दिया मैंने, अभी वो संसार में जो करना है करेंगे। समझ की बात है, वंडरफुल ड्रामा है। प्रश्न है, एक बाप ही रिजर्व में रहते पुनर्जन्म नहीं लेते हैं, क्यों? उत्तर है, क्योंकि कोई तो तुम्हें तमो प्रधान से सतो प्रधान बनाने वाला चाहिए। अगर बाप भी पुनर्जन्म में आए तो तुमको काले से गोरा कौन बनाए? इसलिए बाप रिजर्व में रहता है। बच्चे विचार कर, जो रिजर्व में है उससे तू क्या सलाह मशवरा करेगा? उसे सब पता है। तू क्या जानता है? जो जाल में फंसा हुआ है, जो अटका हुआ है, निकलना है तो चुपचाप कर, नहीं निकलना है तो मर। समझ की बात है सारे। बाप तो ज्ञान देता रहता है, पर बहुत सारे बच्चों को निकलना ही नहीं है। बाप का ये ज्ञान सुनकर कितनों को वैराग्य आया है। बाप पूछना चाहता, कितनों को वैराग्य आया है इस संसार में?
पर मुझे तुम्हें सुना सुना कर और तुमने जो इतने लंबे समय से नहीं सुना है, उस कारण सुनाने के लिए वैराग्य आया है। लगता है अभी ज्ञान ही ना सुना है, क्योंकि शायद ये दुनिया ही नहीं सुधरने वाली। ज्ञान सुनाकर उपयोग ही क्या है? मैं रोज चिल्ला रहा हूं, एक एक दो दो घंटा, लगता है अभी सुनाऊं ही नहीं, कितना सुनाऊं, कब समझेंगे और क्या गारंटी आगे चलकर समझेंगे। इसलिए हमें वैराग्य आया है कि ऐसे लगता है अभी ज्ञान ही ना सुना है। सब अपनी अपनी मुरली करे पढ़े, बस हो गया, बहुत सुनाया, बहुत समझाया, पर कौन समझा है, किसे समझ में आया है जो मैंने समझाया है? समझ के बात है, लगता है सुनाए ही नहीं, स्टूडेंट समझ ही नहीं पा रहे, तो टीचर जो सुना रहा है फिर वो सही नहीं। टीचर सुनाता जा रहा है, सुनाता जा रहा है, सुनाता जा रहा है और स्टूडेंट समझ ही नहीं रहे, अपने हिसाब से ही चल रहे हैं। समझ के बाद तो सुनाने का कोई अर्थ नहीं बनता। समझ की बात है। वैराग्य आ ही नहीं रहा है बच्चों को इस संसार से। कब आएगा वैराग्य? वैराग्य का आता पता ही नहीं और उन्हें समझ में ही नहीं आ रहा है कि हम नरक में अटके हैं, हम घोर कलयुग में फंसे हैं। बाप हमें निकलने का ज्ञान दे रहा है और वो निकलने के लिए राजी नहीं, तो मैं क्यों पीछे पड़ूं कि तुम निकल जाओ? कहा ना मैंने, दुखों में आनंद आ रहा है तो उसमें आनंद लो, मैं सुखों की बात ही क्यों करूं, दुखों से निकलने की बात क्यों करूं? तुम्हारा आनंद मेरे लिए इंपॉर्टेंट है। कहाँ आ रहा है डजेंट मैटर, जहां आ रहा है और बढ़े और आए तुम्हें और मजा लो। समझ की बात। सच में बाप को वैराग्य है अभी कि ज्ञान ना सुनाए। क्यों सुनाओ, कौन समझ पा रहा है, कितने धारण कर रहे हैं, तो क्यों ना वैराग्य आए, क्यों ना मैं अपने में शांत बैठूं, मस्त, सुनाना ही नहीं मुझे कुछ। समझ की बात, क्योंकि तुम सुनने के लिए राजी नहीं हो, धारण करने के लिए राजी नहीं हो, करने के लिए राजी नहीं हो, और मैं सुनाता जाऊं फिर मैं पागल ठहरा, क्योंकि कोई नहीं सुन रहा है, कोई नहीं समझ रहा है, कोई नहीं धारण कर रहा है और मैं सुना रहा हूं, तो मैं पागल ठहरा। सीधे हो जाता है, सीधे सीधे।
कोई है जो बोलता जा रहा है और दुनिया सुन ही नहीं रही, तो उससे क्या कहे? पागल। सिंपल सी बात है। कोई धारणा में ला ही नहीं रहा है तो पागल ठहराओ। सब समझ की बात है। बच्चे देख, तू स्वयं विचार कर, सारी समझ है, पर तुझे समझ में नहीं आ रहा है कि परमात्मा ही हमें इस संसार से, इस माया जाल से निकाल सकता है। पर फिर भी परमात्मा के साथ चलते तुझे तेरे हिसाब से ही चलना है। समझ की बात, परमात्मा स्वयं चाहेगा ऐसे बच्चे अनंत कल्पों तक इस प्रकार से माया जाल में फंसे कि अनंत कल्पों तक परमात्मा परमात्मा भगवान भगवान करते रहे, पर भगवान उन्हें कभी दिखे भी नहीं। ये मेरे वचन है, कभी नहीं दिखे। मिलना तो छोड़ो, भगवान को देख भी ना पाए किसी भी रूप से। इस प्रकार से उन्हें माया जाल में रखो, मैट्रिक्स में रखो। मैं तो कहूंगा अनंत जन्म अनंत कल्प नास्तिक बना दो, बात समाप्त हो गई। उन्हें जीने दो उनके हिसाब से। संगम पर जो आनंद आ रहा है जीने का उनके हिसाब से, तो अभी अनंत कल्प उन्हें उनके हिसाब से जीने दो, नास्तिक बनाकर रखो, ताकि परमात्मा की ओर जाने का विचार भी ना चले उनके मन में। समझ है बच्चे, और क्या कहूं? आज की मुरली जैसे श्राप की मुरली, यही समझो हर प्रकार से। मैं सबको कह रहा हूं आज, ये करो वो करो, ऐसे करो वैसे करो, जिसमें तुम्हें अच्छा लग रहा है उन सभी को मैं कह रहा हूं अभी तेज करो। मैं कुछ गलत नहीं कह रहा हूं, तुम्हें उसी में आनंद आ रहा है ना, माया जाल में, नास्तिकता में, काम क्रोध लोभ मोह अहंकार उनके बाल बच्चों में, संसार में, संसार के दुखों में, तो विराट बढ़ा रहा हूं। उनकी जहां तक मार्जिन है उतने बढ़ा रहा हूं। समझ है, मजा करो, आनंद करो, और क्या करो। अब तक वरदानों की मुरली सुनी है, अभी श्राप की भी मुरली सुनो। वरदान सुनते हुए कैसे मजा आया, अभी भी मजा लो। वरदान सुनकर लिए भी तो नहीं तूने, कुछ भी तो धारण नहीं किया। इतने वर्षों से इतने वरदान मिले, थर्टी सिक्स से लेकर एक भी दिखा तेरे अंदर वरदान, एक भी वरदान दिखा किसी भी मुरली का, कोई भी महावाक्य दिखा जो तेरी धारणा में नहीं है ना, तो अभी श्राप ले।
समझ शराब से आनंद कर, आनंद कर, मजा कर। सम, समझ के बात है, हल्के में नहीं लेना मेरे वचनों को। शुरू हो जाएंगे वो सब अपना खेल करने के लिए। तुम भी उसमें मजा लेना, उसमें मजा आ रहा है ना, काम में मजा आ रहा है, क्रोध में आ रहा है, लोभ मोह अहंकार में आ रहा है, उनके बाल बच्चों में आ रहा है, संसार की भोगना में आ रहा है, संसार के ज्ञान में मजा आ रहा है, मजा करो। संसार की हर प्रकार की अमीरी में मजा आ रहा है, मजा करो, और बढ़ेगा, आनंद लो। अभी सबका आनंद लो, मजा करो, देखो तो सही और तेज बढ़ाने से क्या होता है। लेट्स सी, समझ के बात। और वैसे भी शास्त्रों में जो कहा है, घोर कलयुग के, कलयुग के अंत के वचन सत्य भी तो होने चाहिए। समझ है, ब्रह्मा बाप के सारे साक्षात्कार सत्य भी तो होने चाहिए। मजा करो, आनंद मनाओ। परमात्मा के वचन समझ में नहीं आते, मजा करो, समझ की बात है, खुश रहो। दूसरा प्रश्न, देवताएं सदा सुखी क्यों है? उत्तर है, क्योंकि पवित्र है। पवित्रता के कारण उनकी चलन सुधरी हुई है। जहां पवित्रता है वहां सुख शांति है। मुख्य है पवित्रता। क्या है पवित्रता? ब्रह्मचर्य अलग है, पवित्रता अलग है। पवित्रता आत्मिक स्थिति से शुरू होती है। बिना आत्मिक स्थिति के पवित्रता की बात ही नहीं कर सकते, हो ही नहीं सकती पवित्रता की बात। बहुत से बच्चे ढिंडोरा पीटते, हम पवित्र हैं। नहीं बच्चे, तुम्हारा शरीर पवित्र हो सकता है, तुम पवित्र नहीं हो। समझ की बात। वो शरीर भी अपवित्र हो चुका है। क्यों? क्योंकि किन किन के संग में आता है। बस शरीर का भोग नहीं घटित होता, पर संग किन किन का करता है वो? इनके साथ उठना बैठना खाना पीना, परमात्मा के संग में कहाँ है वो तन? समझ की बात है। उसके श्रीमत अनुसार कहाँ चल रहा है वो तन? इसलिए शरीर भी अपवित्र है। सारी समझ की बात है। बच्चे चिंतन कर, पवित्रता का, पवित्रता का ढिंढोरा जो पीट रहे हो, चिंतन कर अपने से, पूरा पूरा आनंद ले, मजा कर।
किसमें है तू, क्या है, कौन से संग में, क्या कर रहा है? तुझे तो आनंद ही आनंद आ रहा है। जितना भोजन में आनंद आता है उतना याद में आया है कभी? जितना सोने में आनंद आता है याद में आया है? जितना बातें करने में, नाचने गाने में आनंद आता है याद में कभी आया है? बात समाप्त हो गई। तुझे सबसे ज्यादा आनंद जहां आता है वही तेरी यात्रा है, वही तेरी डेस्टिनी है बच्चे, मंजिल है। तू स्वयं चेक कर, तुझे इस संसार में चलते सबसे ज्यादा आनंद किस बात में आता है, तू स्वयं चेक कर। तू खामखाम ये मत कह कि तू आध्यात्मिक है, तू ज्ञान में चलने वाला है। तेरा सबसे ज्यादा आनंद, सबसे टॉप का आनंद कहां पर है चेक कर। वही तू है, वही तेरी पर्सनालिटी है। तेरा जो सर्वोच्च आनंद है चेक कर किसमें? खाना पीना, सोना जागना, नाचना गाना, टहलना घूमना फिरना, कपड़े पहनना, खुशी किसमें मिलती है सबसे ज्यादा तुझे? या परमात्मा की श्रीमत? विचार कर, जिसमें तुझे सबसे ज्यादा खुशी मिलती है वही तेरी यात्रा हो रही। सिंपल बात है। तू भ्रमित मत कर अपने आप को और दूसरों को भी कि तू आध्यात्मिक है। तुझे श्रीमत अच्छी लगती है, तुझे पुरुषार्थ करना अच्छा लगता है, तुझे स्व कल्याण विश्व कल्याण अच्छा लगता है। भ्रमित मत कर, तू ठग रहा है अपने आप को। तेरी खुशियां जहां है वही तेरी यात्रा मंजिल है। तेरा आनंद, तेरी मौज जहां है वही तेरी यात्रा तेरी मंजिल है। चेक कर कहाँ है। मुश्किल कोई मिलेगा इस संसार में जिसको कभी श्रीमत मिलती है और बड़ा खुश हो जाता है। बाबा से वतन से ये श्रीमत आए, इतने घंटे सकाश देना है, योग करना है, आत्मिक स्थिति करनी है, मुरली करनी है, या साकार में बाबा ने ये कहा है, बड़ा खुश हो जाता है। न्यूट्रल वे में तो तुम सुनते हो पर खुश होते हो श्रीमत को लेकर। अगर होते हो तो तुम्हारी यात्रा ये है परमात्मा, वरना नहीं है। न्यूट्रल वे में सुनना अलग बात है। परमात्मा ने कुछ कहा है, परमात्मा ने कोई संदेश दिया है संदेशी के द्वारा कि ये पुरुषार्थ करना है, खुशी होती है। विचार करो, बेहद खुशी।
अगर होती है सबसे ज्यादा खुशी तो तुम इस मार्ग पर चल रहे हो, वरना चेक करो सबसे ज्यादा खुशी कहाँ होती है। बहुत से बच्चे हैं जिनको अच्छा भोजन मिले ना, बहुत खुश हो जाते हैं, वाह वाह आज ये बना है, क्या बात है। ये ब्रह्म राक्षस है, गलती से इस राह पर आए। वो स्वादिष्ट भोजन खाते हुए इनका चेहरा देखो, और श्रीमत सुनते हुए, पालन करते हुए भी नहीं बोल रहा हूं, सिर्फ सुनते हुए इनका चेहरा देखो, पालन करना भी बात दूर है। तुम्हारी सबसे ज्यादा खुशी जहां है वही तुम्हारी यात्रा है, वही तुम्हारी मंजिल है। बच्चे चेक करो सबसे ज्यादा खुशी कहां पर है, तुम किस बात में सबसे ज्यादा खुश होते हो, चेक करो। तुम भ्रमित कर रहे हो अपने आप को। कभी आत्मिक स्थिति करते सबसे ज्यादा खुश हुए हो? मैं अपने आप को पाने का प्रयास कर रहा हूं, शायद आज मैं मिलूंगा खुद से, खुशी होती है कभी? तो तुम गलत राह पर हो, सीधी बात कहता हूं, तुम्हारी ट्रैक गलत है, राह गलत है बच्चे। सारी समझ। कभी याद में खुश हुए हो? विचार करो। कभी ज्ञान सुनते हुए खुश हुए हो कि बाप क्या क्या सुना रहा है, मुरली सुनते हुए खुश हुए हो? खुशी दिख रही चेहरे पर आप सबके? ज्ञान सुन रहे हो ना, खुशी दिख रही है? कहां पर है खुशी? टॉप की खुशी, नॉर्मल खुशी नहीं। आत्मज्ञान मिल रहा है ना डायरेक्ट परमात्मा से, तो कितनी खुशी होनी चाहिए। कहां पर है? योग लगाते खुश होते हो, धारणा करते, कोई धारणा हुई आत्मिक, खुश होते हो, करते, करने के बाद, करने से पहले खुशी है। सेवा में खुशी है, परमात्मा आज्ञा अनुसार श्रीमत अनुसार जो सेवा करते हो खुश रहते हो, खुशी का है। बच्चे ठगो मत अपने को। तुम्हारी सबसे ज्यादा खुशी है जहां, वही तुम्हारी यात्रा है, वही तुम्हारा पुरुषार्थ, वही तुम्हारी मंजिल है। तुम उसी के लिए जी रहे हो। ध्यान से समझो, जिस बात को लेकर तुम सबसे ज्यादा खुश होते हो उसी के लिए तुम जी रहे हो। समझ के बाद और ध्यान से चेक करना, वो जो जिसके लिए जी रहे सही है क्या, कहीं दुर्गति तो नहीं होगी उसके लिए जीने के कारण।
सही है क्या? विचार करो, या सदगति को पाएंगे जिसके प्रति जी रहे। विचार कर बच्चे, ठग मत अपने आप। तेरे खुशी से सिद्ध होता है why you are here on this planet. यहां पर तू क्यों है, वो तेरी खुशी बताते फॉर दिस। समझ है बच्चे, होश में आ जा। कोई कहते हैं बाबा के लिए, परमात्मा के लिए, वो परमात्मा तुम्हें रोज डांट लगाए, अपमानित करे, निंदा करे, चलेगा। तुम झूठ बोल रहे हो। उस परमात्मा से तुम्हें खुशियां मिल रही होंगी, आनंद आ रहा होगा, मौज मिल रही होगी, इसलिए तुम झूठा नाम ले रहे हो कि परमात्मा के लिए इस धरा पर हमें। समझ है, झूठ बोल रहे हो तुम, अपने स्वार्थ के लिए इस धरा पर हो। साफ कहता हूं, चेक करो अपने आप को, वाई यू आर हेयर. ठगो मत, बाकी तुम्हारी मर्जी, जो अच्छा लगे करो। मैं तो यही कहूंगा, जहां तुम्हारी खुशी आए वही तुम्हारी मंजिल, पुरुषार्थ और यात्रा है। ये मेरा वचन है, जो सत्य है। चेक करो। ओम शांति। मीठे मीठे सिकिलधे बच्चों प्रति रूहानी बाप समझाते हैं, वह बाप भी है, मात पिता भी है। तुम गाते थे ना, तुम मात पिता हम बालक तेरे। सब पुकारते रहते हैं। किसको पुकारते हैं? परम पिता परमात्मा को। बाकी उनको समझ में नहीं आता कि उनकी कृपा से सुख घनेरे कौन से और कब मिले। सुख घनेरे किसको कहा जाता है वह भी नहीं समझते। अभी तुम यहाँ सामने बैठे हो, जानते हो यहाँ कितने दुख घनेरे हैं। यह है दुखधाम, वह है सुखधाम। किसकी बुद्धि में नहीं आता है कि हम 21 जन्म स्वर्ग में बहुत सुखी रहते हैं। तुमको भी पहले यह अनुभव नहीं था, अभी तुम समझते हो। हम उस परम पिता परमात्मा माता पिता के सामने बैठे हैं, जानते हो हम 21 जन्मों के लिए स्वर्ग की बादशाही प्राप्त करने के लिए ही यहाँ आते हैं। बाप को भी जान लिया और बाप द्वारा सारे सृष्टि चक्र को भी समझ लिया है। हम पहले घनेरे सुख में थे, फिर दुख में आए।
यह भी नंबरवार हर एक की बुद्धि में रहता है। स्टूडेंट को तो सदैव याद रहना चाहिए, परंतु बाबा देखते हैं घड़ी घड़ी भूल जाते हैं, इसलिए फिर मुरझा जाते हैं, छुई मुई अवस्था हो जाती है, माया वार कर लेती है, वह जो खुशी होनी चाहिए वह नहीं रहती। नंबरवार पद तो है ना, स्वर्ग में तो जाते हैं, परंतु वहाँ भी राजा से लेकर रंक तक रहते हैं ना। वह गरीब प्रजा, वह साहूकार, स्वर्ग में भी ऐसे हैं तो नरक में भी ऐसे हैं, ऊंच और नीच। अभी तुम बच्चे जानते हो हम पुरुषार्थ करते हैं सुख घनेरे पाने के लिए। इन लक्ष्मी नारायण को सबसे जास्ती सुख घनेरे हैं ना। यहाँ के सुख त्यागेंगे तो वहां मिलेंगे, यहाँ सुख जिन्हें चाहिए उन्हें वहां नहीं मिल सकते। चॉइस इज योर्स. एक जन्म में कुछ सालों के लिए, कुछ पलों के लिए, कुछ सेकंड्स के लिए सुख लो या वहां सदा के लिए सुख लो। चॉइस इज योर्स, मर्जी आपकी है। पर वहां सुख चाहिए तो यहाँ दुख भोगने पड़ेंगे। ये नहीं हो सकता यहाँ भी सुख वहां भी सुख, इम्पॉसिबल है। यहाँ सुख चाहिए तो वहां दुख मिलेंगे। मर्जी तुम्हारी, जो अच्छा लगे, तुम्हारी अपनी जीवन है, जहां चाहे मांगो, जहां चाहे अपनाओ। बताओ, आदि से लेकर जो दादिया, जो भाई निकले, दादाए निकले, इवन ब्रह्मा, किसको सुख मिला इस मार्ग पर? एक भी नाम बताओ जिसको सुख मिला। और अगर तुमने यहां पर भोगे हैं, खबरदार रहना, तुम्हारा वहां का सब गया है। पूरे कल्प भर तुम्हारे आंचल में सिर्फ दुख आएंगे। अगर यहां सुख भोगे हैं तो। कौन सी दादियां सुखी रही बताओ जरा? आदि वाली, मध्य वालों की मैं बात ही नहीं कर रहा हूं, सिर्फ आदि वालों की बात कर रहा हूं। बोलो कौन सुखी रहा है आदि वाला? कोई नहीं, सब दुखी होकर इस मार्ग पर निकले। सांसारिक दुख, परमात्मिक मौज थी। सांसारिक दुख से इस मार्ग पर निकले, दुख ही भोगा और दुख में ही शरीर छोड़ा। बाहरी रूप से सुख किसने देखा है यहां पर? किसी ने नहीं। ब्रह्मा तो झोपड़ी में ही जिया और झोपड़ी में ही शरीर छोड़ा। आदि पिता सुख कितने मिलने चाहिए? दुख ही दुख भोगे बाहरी रूप से, निंदा, अपमान, ग्लानि, क्या मिला उन्हें? कष्ट, दुख, दर्द, परेशानियां। ब्रह्मा को ज्ञान था, इसे यही भोगना पड़ेगा, तब चुक्त हो जाएंगे। और अगर यहां नहीं भोगा तो ऊपर धर्मराज के पास सजा खानी पड़ेगी और फिर वहां भी सुख सारे समाप्त हो जाएंगे। मूर्ख लोग होते हैं जो थोड़े से सुख के लिए पूरी जिंदगी बर्बाद कर देते, थोड़े से सुख के लिए सांसारिक। वही बात है, एक जीवन के थोड़े से सुख के लिए कल्प के सुख खलास कर रहे हैं। ये तो मूर्खों की औलादे हैं, समझ है सारी। कल्प के सुख गवाने, 21 जन्मों के सुख गवाने, एक जन्म के सुख के कारण, वो भी क्या सुख है यहाँ पर? किसी भी प्रकार का सुख नहीं है। समझ है बच्चे, क्या सुख है बता? क्या खाने का सुख है? क्या खाने का सुख है बताओ जरा। सतयुग में पता है कोई चीज खाओ ना, जब तक डाइजेस्ट नहीं हुई ना तब तक उसका स्वाद आता है। तुम्हारा स्वाद गले से नीचे उतर गई, स्वाद खत्म हो गया। सतयुग में जब तक डाइजेस्ट नहीं हुई है तब तक उसका सुख आ रहा है। इतने सुख है, ये एक ही बताया। समझ है बच्चे, यहाँ के सुखों के पीछे भाग रहा, भाग और वहां दुख पा, तेरे अपनी मर्जी। या फिर यहाँ विराट दुख पा, वहां विराट सुख पा। चॉइस इज योर्स। यहाँ दुख पाने तो रोना नहीं, चिल्लाना नहीं, हर हालत में मर्जी आपकी। मुख्य है पवित्रता की बात। पवित्रता के सिवाय पीस और प्रॉस्पेरिटी मिल नहीं सकती। इसमें चलन बहुत अच्छी चाहिए। मनुष्य की चलन सुधरती है पवित्रता से। पवित्र है तो उनको देवता कहा जाता है। तुम यहाँ आए हो देवता बनने के लिए। देवताएं सदा सुखी थे, मनुष्य कोई सदा सुखी हो न सके।
दुखी सुख होता ही है देवताओं को। इन देवताओं की ही तुम पूजा करते थे ना, क्योंकि पवित्र थे। सारा मदार है पवित्रता पर, विघ्न भी इसमें ही पड़ते हैं। बच्चे पवित्रता को समझो। पवित्रता भाव से जन्मती है, आत्मा से जन्मती है। ध्यान में रखना, आत्मा, भाव, वृत्ति, वाइब्रेशंस, संकल्प और आगे सब में पवित्र, उसको पवित्र कहा जाता है। जो सब में पवित्र होगा उसी से विश्व कल्याण का कार्य घटित होगा। जहां एक भी एंगल रहा है तेरा जिसमें पवित्रता कम है, कम बोल रहा हूं, पॉइंट वन में आपसे विश्व कल्याण का कार्य नहीं होगा, हो ही नहीं सकता, करने की चेष्टा भी नहीं करो। पूर्ण पवित्रता लगती है विश्व कल्याण के यज्ञ में बैठने के लिए, पूरा करने के लिए पूर्ण पवित्रता होगी तो देखो। ऐसे ब्राह्मण मैं बना रहा हूं जो पूर्ण पवित्र। समझ है? आपने वो हवन देखा है जहां ब्राह्मण बैठता है, मंत्र बोलता है और जिनके घर में होता है वो आहुति डालने के लिए बैठते हैं। ब्राह्मण कहता है स्वाहा, तो उसी क्षण डालनी है। और अगर और अगर आगे पीछे होती है तो ब्राह्मण चिल्लाते हैं, क्योंकि बोझा उन पर चढ़ेगा। मुझे भी ऐसे ब्राह्मण चाहिए जो मैं कहूं और स्वाहा, आगे पीछे नहीं। जरा भी आहुति आगे पीछे हुई, बोझा ऐसा चढ़ेगा कि ये परमात्म महाब्राह्मण तुम्हें उठा के हवन में डाल देगा सीधा। ऐसे एक्यूरेट ब्राह्मण चाहिए विश्व परिवर्तन के लिए, विश्व कल्याण के लिए। बाप का कहना और बच्चे का करना, उसका दिमाग ही ना हो। बाप ने बोला स्वाहा, वह हो गया स्वाहा। ऐसे चाहिए। समझ है बच्चे? ऐसे जो बच्चे जो संपूर्ण पवित्र है, संपूर्ण, उन्हीं से यह विश्व कल्याण का कार्य होगा। आत्मा, भाव, वृत्ति, वाइब्रेशंस, संकल्प, दृष्टि, बोल, कर्म, एवरीथिंग प्योर अकॉर्डिंग टू श्रीमत, श्रीमत अनुसार सब पवित्र।
ऐसे ही चाहिए, उन्हीं से होगा। आप जितने हो यहाँ चलने वाले, उसमें अगर आप इसमें नहीं बैठते, आप चलोगे, शायद आपका किन्हीं जन्मों का भाग्य होगा कि परमात्मा के साथ चले। आप चलोगे पर आपसे कार्य नहीं होगा, इसलिए कार्य करने की सोचो ही नहीं। अगर आप संपूर्ण रूप से पवित्र नहीं हो तो सोचो ही नहीं, कार्य को रोको मत, क्योंकि ऐसों से कार्य होगा ही नहीं। वो कितनी भी चेष्टा करे, वो तो हठयोग हुआ, बाहुबल हुआ कि हम भी करके दिखाएंगे। मैंने पात्रता तो बताई है कि किससे होगा। इसमें बैठता है तो बात कर, और अगर बैठता है तो बात करने की भी जरूरत नहीं, तो अपने आप बैठ जाएगा। समझ है बच्चे, सारी समझ। वहां जो हवन होता है, एटलीस्ट एक दिन की पवित्रता धारण करते हैं, या फिर जब तक हवन चल रहा है, एक दिन, दो दिन, तीन दिन, या वो उनका पूजा पाठ है, तब तक के लिए पवित्रता, ब्रह्मचर्य व्रत धारण करते हैं। यहाँ हर प्रकार से धारण करनी है। जाओ पूछो उनको, वो जो हवन होता है, ब्रह्मचर्य तो धारण करते हैं, जब हवन है गाली देते हैं क्या किसी को? कुछ भी हो जाए गुस्सा करते, देखो जो हवन में बैठने वाला है, चेक करो बच्चे, किसी को बुरी दृष्टि से देखते हैं, चेक करो, मन में कोई बुरा विचार चलता है, चेक करो जाकर उन्हें, भले एक दिन के लिए, कुछ समय के लिए, कुछ घंटों के लिए। बुरी वृत्ति जन्मती है किसी के प्रति, चेक करो उस दिन वो कितने अच्छे लगते हैं। वृत्ति ही नहीं जन्मी, वाइब्रेशंस निकलेंगे। बुरा भाव होता है? नहीं होता, आत्मिक स्थिति नहीं होती। पर यह सब मैं बता रहा, उस यज्ञ को, उस हवन को करने के लिए भी इतनी शुद्धि रखनी पड़ती है। ये तो महायज्ञ है, महाहवन है बच्चे, या सब क्लियर चाहिए। होगा तो बोल, नहीं होगा छोड़ बात। तू चलता रहेगा, साथी सहयोगी बनेगा, मददगार बनेगा, तुझसे कार्य नहीं होगा। मैं सीधे कहता हूं, और करने की चेष्टा भी ना कर। तूने अगर करने की चेष्टा की, कार्य को रोक रहा है, पीछे ला रहा है, रोकना है, पीछे लाना है तो करने की चेष्टा कर, वरना चुपचाप साथी सहयोगी बन और आगे बढ़। समझ है बच्चे, तू समझ नहीं पा रहा है हर बात को, तुझे समझ में ही नहीं आ रहा है यहां क्या हो रहा है।
होश में आ जा, पूरा पूरा। होश होगा तो देख, नहीं होगा तो छोड़ दे बात। संपूर्ण पवित्रता लगती है यहाँ पर, और यहाँ की पवित्रता आत्मिक स्थिति से शुरू होती है। आत्मिक स्थिति और पूरी कहाँ होती है? परमात्मा की श्रीमत पालन करने पर। देख बच्चे, ये यात्रा यहाँ की, फिर ही तेरा स्व कल्याण होगा और तुझसे विश्व कल्याण का कार्य घटित होगा। बाकी चेष्टा नहीं करना, जोर जबरदस्ती से करने की। अच्छा, मीठे मीठे सिकलदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते।
हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को पदम गुना पदम की भी पदम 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 गुना याद प्यार गुड मॉर्निंग और नमस्ते नमस्ते नमस्ते। अच्छा, ओम शांति।
धारणा के लिए मुख्य सार है एक नंबर, जैसे बाप परफेक्ट है ऐसे स्वयं को परफेक्ट बनाना है। पवित्रता को धारण कर अपनी चलन सुधारनी है। सच्चे सुख शांति का अनुभव करना है। दो नंबर, सृष्टि के आदि मध्य अंत का ज्ञान बुद्धि में रख ब्राह्मण सो देवता बनाने की सेवा करनी है। अपने ऊंचे भाग्य को कभी भूलना नहीं है। वरदान है धारणा स्वरूप द्वारा सेवा करके खुशी का प्रत्यक्ष फल प्राप्त करने वाले सच्चे सेवाधारी भव। सेवा का उमंग रखना बहुत अच्छा है, लेकिन यदि सरकमस्टांस अनुसार सेवा का चांस आपको नहीं मिलता है तो अपनी अवस्था गिरावट व हलचल में न आए। अगर ज्ञान सुनाने का चांस नहीं मिलता है लेकिन आप अपनी धारणा स्वरूप का प्रभाव डालते हो तो सेवा की मार्स जमा हो जाती है। ऐसे नीच बच्चे जो बाप को समझाना पड़ता है कि सेवा का चांस ना मिले तो अवस्था में गिरावट ना करो। नीच लोग हैं ये सब। मुझे सेवा क्यों नहीं दी? क्या हम लायक नहीं? क्या हम पात्र नहीं? क्या हमें समझ में नहीं आता? ये नीच की औलाद है सब। अगले कल्प में ये मेरे सम्मुख भी नहीं आने चाहिए, कभी नहीं, तैतीस करोड़ में भी नहीं आने चाहिए। जिन्हें समझाना पड़ता है, परमात्मा की बात समझ में नहीं आती। परमात्मा तुम्हें समझाए, इससे बड़ा दुर्भाग्य तुम्हारा कोई नहीं है।
कि वो तुम्हें समझाए। परमात्मा को समझाना पड़े, इससे बड़ा दुर्भाग्य नहीं है बच्चे। देवताओं को समझाना पड़ा, ब्रह्मा विष्णु शंकर जी को समझाना पड़ा, बात निराली। परमात्मा को समझाना पड़े, समझ है बच्चे। इस संसार में परमात्मा को समझाना पड़े कोई बात, ज्ञान दे रहा है, ज्ञान समझा रहा है, बात अलग है, पर श्रीमत दी है, वो क्यों करनी है, उससे क्या होगा, ये अगर परमात्मा को समझाना पड़ रहा है तो पता है वो क्या कार्य है? तुम्हारे टॉयलेट की टंकी में उतर के साफ करने का कार्य करना है, समझे? मना टॉयलेट की टंकी में वो उतरे और साफ करे, शर्म नहीं आती? उसने कहा और तुम समझ नहीं सकते, श्रीमत दी समझ नहीं सकते, कर नहीं सकते, सब समझ है। मैं सारी शक्तियों को कहता हूं दुनिया की, शुद्ध अशुद्ध, जिन्हें परमात्मा समझ में नहीं आता, जिन्हें परमात्मा की श्रीमत समझ में नहीं आती, वो परमात्मा के बच्चे नहीं है। जो करना है करो उनके साथ, वो मेरे बच्चे नहीं है, बिल्कुल नहीं है। जिन्हें मेरे वचन समझ में नहीं आते, साकार ब्रह्मा के द्वारा, अव्यक्त रूप में दादी तन के द्वारा, और यहां से पूर्ण रूप से, जिन्हें मेरे वचन समझ में नहीं आते, उन सभी से मैं इस घड़ी मेरी कॉर्ड डिस्कनेक्ट करता हूं। अभी उनका जो करना है आप सब करो, शुद्ध अशुद्ध जितनी शक्तियां हैं, जो करना है करो। अब तक नहीं कर पा रहे थे क्योंकि मेरी कॉर्ड जुड़ी थी। मैंने कहा था मेरे बच्चे, अभी मैं कहता हूं मेरे बच्चे नहीं है, मेरे बच्चों को मेरे वचन समझ में ना आए, नहीं हो सकता। मेरे बच्चे नहीं है, मैं कॉर्ड भी डिस्कनेक्ट करता हूं। पूरी श्रापित की मुरली आज की, सबको वरदान में भी श्रापित किया जा रहा है। बड़ा शौक है ना वरदानों का, वरदान रिसीव करने का। नाउ रिसीव योर कर्स।
तुम उसी के लायक हो। समझ है। अबे रिसीव करो अपने कर सारे श्राप, मजा करो उनके साथ। They are not my children, do whatever you want. मैं सीधी ऑर्डर देता हूं, तुम्हें जो अच्छा लगे करो उनके साथ, वो सब तुम्हारे हवाले। आज से मेरा और इस सृष्टि के आत्माओं का, जिन्हें मेरी श्रीमत समझ में नहीं आती, मैं समझ में नहीं आता, उनका कोई संबंध नहीं। अभी जो होना है होने दो उनके साथ, मैं देखने के लिए तैयार हूं। इस संसार में जितने भी आध्यात्मिक लोग हैं जिन्हें परमात्मा नहीं समझ में आता, मैंने यही कहूंगा मैं ओवरऑल कि इस सृष्टि का और मेरा कोई संबंध नहीं, बस मेरा इस सृष्टि में उसी से संबंध है जिससे मैं और मेरी श्रीमत समझ में आती, बाकी किसी से मेरा कोई संबंध नहीं। अब सारी सृष्टि का जो करना है करो, मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, उसमें सब आ जाते, वचन नहीं समझ में आते। परमात्मा परमात्मा कहते हो, मेरा मेरा मेरा, समझ ड्रामा, मजा करो। धारणा स्वरूप बच्चे ही सच्चे सेवाधारी हैं, उन्हें सर्व की दुआएं और सेवा के रिटर्न में प्रत्यक्ष फल खुशी की अनुभूति होती है। स्लोगन है, सच्चे दिल से दाता, विधाता और वरदाता को राजी कर लो तो रूहानी मौज में रहेंगे। समझ की बात है। राजी हुआ है परमात्मा तीन रूपों में, दाता, विधाता, वरदाता। राजी हुआ है क्या? विचार कर, है राजी परमात्मा, साकार आकार निराकार राजी है। बात समाप्त। ड्रामा। अच्छा, ओम शांति।
सभी बच्चों के लिए माता पिता, बाप दादा और शिव बाप की तरफ से टोली स्वीकार हो। अपनी टोली स्वीकार करो और नहीं बन पा रहे हो इसलिए आज के सारे श्राप भी स्वीकार करो। अच्छा, ओम शांति।
वाह बाबा वाह, वाह ड्रामा वाह, वाह रे मैं आत्मा वाह, वाह रे मेरा भाग्य वाह, वाह रे मेरा ईश्वरीय परिवार वाह, वाह रे मैं स्वराज्य अधिकारी आत्मा वाह। अच्छा, ओम शांति। मेरा बाबा, मीठा बाबा, प्यारा बाबा, पदम गुना पदम गुना पदम गुना, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया बाबा, शुक्रिया बाबा। अच्छा, ओम शांति।
ओम शांति।
खुश हो के गा रहा है अब ये जहान सारा, खुश हो के गा रहा है अब ये जहान सारा।
अपना परम पिता शिव, अपना परम पिता शिव, कितना है प्यारा प्यारा।
खुश हो के गा रहा है अब ये जहान सारा, खुश हो के गा रहा है अब ये जहान सारा। तुम सा कहाँ है पाए कहीं नहीं हम। तुम सा कहाँ है कोई, पाए कहीं नहीं हम। माया के तोड़ बंधन, मन के मिटा दे जो गम। माया के तोड़ बंधन, मन के मिटा दे जो गम। पाकर तुम्हें है चमका तकदीर का सितारा,
खुश हो के गा रहा है अब ये जहान सारा। खुश हो के गा रहा है अब ये जहान सारा। यह दिव्य ज्योति बिंदु है रूप कितना सुंदर। यह दिव्य ज्योति बिंदु है रूप कितना सुंदर। बच्चों ने है बसाया अपने हृदय के अंदर। बच्चों ने है बसाया अपने हृदय के अंदर। माता पिता सखा सब तू आँखों का है तारा।
खुश हो के गा रहा है
अब ये जहान सारा।
खुश हो के गा रहा है
अब ये जहान सारा।
अपना परम पिता शिव, अपना परम पिता शिव,
कितना है प्यारा प्यारा। खुश हो के गा रहा है अब ये जहान सारा। खुश हो के गा रहा है अब ये जहान सारा।